गुट मॉर्णिंग बच्चों आज हम एक्सरसाइज डिसकुशन करने वाले हैं देखो ए टिक दे कोरेक्ट ओप्शन पर तुम्हें टिक देना है नमबर वान इस बार में के होल एलंग दा बैंक ओफे रिवर टू मेंक इस स्नैच्ट इस एड मेंसे जो चारो अप्शन मेंसे कौन सा ऐसा बार है जो रिवर के बैंक में जो नदी के किनारे होल बना कर वहाँ पर वो अपना नेश्ट बनाता है कौन स्वान या फिर डोग या फिर क्रैन या फिर किंग फिसर कौन सा बार होगा सही अंसार है option D, kingfisher no.2 hands and peacocks are decks hand और peacock कोंसा बाड़ बोला जयता है wedding bars या फिर stretching bars या फिर praying bars या फिर climbing bars कौंसा बाड़ बोला जयता है सही option है answer B stretching bars no.3 beaks of these bars have strainers इनमें से कौन से बाड़ के beaks मतलब उनके माउथ strainers होता है A, cellos B, pigeons C, dogs no.D, hands कौंसा सही answer है C, dogs B, fill in the blanks blanks तुमें fill करना है No.1 Dex है जो hook beak कौन से बाड़ के beak जो होता है वो hook के जिसे होता है Parrot का answer होगा Parrot P, R, R, O, T, parent No.2 Dex bar make its nets with lips कौन से बाड़ है जो पत्ते में अपना nest बनाता है Teller Teller's bars यह अपना nest जोता है वो leap में बनाता है No.3 Dex चे home of a bird बाड़ का होन कौन सा है A, nest nest होता है उसका home No.4 Dex very lazy bird कौन सा बाड़ lazy होता है Cuckoo Coyle Coyle जो होता है बहुत lazy bird होता है C, U, C, K, O Cuckoo Cuckoo कैसे lazy bird होता है बोलो तू क्योंकि Cuckoo जो होता है अपना एक कहां पर देता है Crow के nest में अपना एक ते देता है पर इसका कोई nestी नहीं रहता यहार तरब घुनता रहता है इसलिए यह बहुत lazy bird बोला जाता है इसको lazy bird कौन सा है Cuckoo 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 इचे very lazy bird